तो चलिए अब हम बात करते हैं डेसिमल नंबर क्या है। तो डेसिमल नंबर कुछ नहीं, फ्रैक्शन, हमने फ्रैक्शन पढ़ा है। फ्रैक्शन का एक स्पेशल फॉर्म होता है डेसिमल नंबर। फ्रैक्शन का एक स्पेशल फॉर्म यानी कि फ्रैक्शन को ही हम जब दूसरे तरीके से राइट करते हैं तो वो हमारा डेसिमल नंबर कहलाता है। फ्रैक्शन को जब हम दूसरे फॉर्म यानी कि दूसरे प्रकार से डिनोट करते हैं यानी कि राइट करते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, डेसिमल कहलाता है। यानी कि अगर हम डेसिमल के डेफिनेशन की बात करें तो हम कह सकते हैं कि decimal is nothing but the special form of fraction. यानी फ्रैक्शन को अगर हम किसी स्पेशल फॉर्म में राइट करते हैं तो हमारा क्या कहलाता है, डेसिमल नंबर कहलाता है। तो ये हमने डेफिनेशन की बात की, डेसिमल की डेफिनेशन की। तो अब हम बात करते हैं डेसिमल के डेली लाइफ यूजेस की। डेसिमल का डेली लाइफ यूजेस हम कैसे करेंगे या कैसे होता है, हम उसकी बात करते हैं। चलिए, हमारे पास पाँच रुपए है और इसे हमें छः चार लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है। हमारे पास पाँच रुपए है और इसे हमें चार लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो जब हम पाँच रुपए को चार लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो पहले हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं फाइव अपान फोर, जो कि हमारा एज अ फ्रैक्शन के रूप में है। अगर हमें पाँच रुपए को चार लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है तो अगर हमने इसे इस तरीके से लिखा तो ये हमारा क्या कहलाता है, फ्रैक्शन। और फ्रैक्शन का ही स्पेशल फॉर्म क्या होता है हमारा, डेसिमल नंबर। यानी कि अगर हम पाँच रुपए को चार लोगों में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं तो उससे हम जब स्पेशल फॉर्म में यानी कि दूसरे तरीके से लिखेंगे तो हमारा क्या होगा, डेसिमल कहलाएगा। तो चलिए हम उसे कैसे लिखते हैं, हम इसकी बात करते हैं। चलिए इसको लिखने के दो तरीके हैं। तरीके नंबर अगर हम फर्स्ट की बात करें तो पहला हमारा तरीका होगा कि हम फाइव को फोर से डिवाइड कर लें। तो इस तरीके से हम इसे राइट कर सकते हैं और आपका आंसर आएगा वन पॉइंट टू फाइव। तो इस तरीके से ये हमारा क्या हुआ, डेसिमल नंबर। तो जब हम पाँच रुपए को चार लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और उसे इस फॉर्म में राइट करते हैं तो ये हमारा कहलाता है डेसिमल नंबर। इसे हम दूसरे तरीके से भी डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे, पाँच रुपए को चार लोगों में बांटना है तो हम उसे एक एक रुपए करके बांट सकते हैं, एक एक रुपए करके हम उसे बांट सकते हैं। इसके बाद बचेगा एक रुपए। अब एक रुपए में होते हैं सौ पैसे, तो सौ पैसे को हमें चार लोगों में बांटना है तो हमने क्या किया, इसे चार भागों में बराबर बांट दिया। तो एक हिस्से में कितना पैसा आएगा, ट्वेंटी फाइव पैसा।
अब इसी 25 पैसे को हम यहाँ पर लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा? 1.25। तो इस प्रकार से हम क्या पाते हैं कि जब हम डेसिमल नंबर को राइट करते हैं तो हमें यहाँ दो प्रकार की नंबर मिलती हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एक डेसिमल से पहले जो कि पूर्ण होती है, होल नंबर कहलाती है, वो पूरा है। हम किसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे? हम रुपए को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे थे। तो यहाँ पर वन रुपए मिला। इसके बाद हमारा बंटवारा कंप्लीट नहीं हो रहा था तो फिर उसे हमने पैसे में डिस्ट्रीब्यूट किया। तो यहाँ पर हमें दो प्रकार की नंबर मिलती है। इसमें से इसको हम बोलते हैं पूर्णांश, यानी कि ये पूरा है, कंप्लीट है, पूर्णांश बोलते हैं। और ये पूरा नहीं है क्योंकि हम बांट किसको रहे थे? रुपए को, और मिल कितने रहा? पैसे में। तो ये पूरा नहीं, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं? अपूर्णांश बोलते हैं। तो इस तरीके से हम जब किसी राशि को लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो उसे हम दो तरीके से राइट कर सकते हैं। तरीका नंबर फर्स्ट इस तरीके से, तो इसे हम बोलेंगे फ्रैक्शन। तरीका नंबर आपका सेकंड होगा, इस तरीके से अगर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो यह स्पेशल फॉर्म आपका क्या कहलाएगा? Decimal numbers. तो चलिए अब हम कुछ और आगे बात करते हैं, कुछ रोचक तथ्य की हम बात करते हैं, स्पेशल थॉट्स हैं। जैसे कहीं लिखा है 0.5 और कहीं लिखा है 0.50। आप बिल्कुल पढ़े होंगे, जानते होंगे कि 0.5 is equal to the 0.50, ये दोनों चीज़ें सेम हैं। ये दोनों सेम क्यों हैं, हम इसकी बात करते हैं। ये दोनों सेम क्यों हैं, हम इसकी बात करते हैं। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, हम इससे पहले पढ़ चुके हैं कि जब हम किसी भी नंबर को उसकी नंबर सिस्टम के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं, यानी कि जैसे हमारा इंडियन नंबर सिस्टम हो गया, इंटरनेशनल नंबर सिस्टम हो गया, उसी तरीके से जब हम डेसिमल नंबर को नंबर सिस्टम के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं तब हम क्या पाते हैं कि इसमें डेसिमल के पहले वंस होता है, टेंस होता है, हंड्रेड होता है, थाउजेंड होता है, इसी तरीके से आगे बढ़ते जाते हैं। और डेसिमल के बाद फिर आता है आपका टेंथ, और फिर ऐसे आता है आपका हंड्रेड, फिर आता है आपका थाउजेंड। तो इस तरीके से हमें नंबर मिलती हैं। तो डेसिमल के पहले होता है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, और डेसिमल के बाद होता है टेंथ, हंड्रेड, थाउजेंड। तो इस तरीके से हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पर टेंथ का मतलब क्या होगा कि अगर कोई भी राशि है तो उसका दसवां भाग, उसका दसवां भाग, यानी कि यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देंगे, इधर क्या है, कोई नंबर भी हो सकती है, हमने जीरो लिया है, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता। इधर हम जब देखते हैं तो हम क्या पाते हैं कि ये टेंथ स्थान पर है, यानी कि जो यहाँ पर है उसे हमने दस भागों में से लिया है।
अगर यहाँ पर थ्री होता तो इसका मतलब क्या है, थ्री अपान टेन, दस में से तीन, दस में से तीन। तो यहाँ पर जब हमने फाइव लिया तो इसका मतलब क्या है, फाइव अपान टेन, यानी कि दस में से पाँच। तो जो हम क्या पाते हैं यहाँ पास कि दस में से पाँच यानी कि आधा, वन अपान टू होगा। चलिए अब यहाँ बात करते हैं, तो यहाँ पर क्या है, जीरो पॉइंट फाइव जीरो, तो यहाँ पर ये टेंथ हुआ, ये आपका क्या हुआ, हंड्रेड। तो इस प्रकार से हम क्या पाए बच्चों कि ये टेंथ है, ये हंड्रेड है, इसका मतलब है दस में से पाँच, और इसका मतलब क्या है, सौ में से जीरो, सौ में से जीरो, ये क्या आपका टेंथ है, टेंथ मतलब दस में से, और ये हंड्रेड है, हंड्रेड मतलब सौ में से। तो हम क्या पाते हैं कि दस में से पाँच, दस में पाँच मतलब आधा, यहाँ पर क्या है, सौ में जीरो, सौ में जीरो, इसका मतलब तो zero upon hundred, zero upon hundred यानी कि जीरो। तो यहाँ पर हमें कोई वैल्यू मिलती नहीं है, और यहाँ क्या मिलता है, हाफ। तो हम क्या पाए कि इधर भी हमें हाफ मिला है, इधर भी हमें हाफ मिला है, मतलब कि दोनों नंबर क्या है, एक्चुअल में इक्वल हैं। तो इस प्रकार से हम <clears throat> जब इसका आउट ऑफ कंक्लूजन करते हैं तो हम क्या पाते हैं कि अगर डेसिमल के बाद कोई अंक आता है और उसके बाद अगर जीरो आते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं डेसिमल के बाद एक अंक है, उसके बाद क्या आया, जीरो। तो अगर इसके बाद कोई अंक नहीं आता है, मतलब कि उस जीरो की वैल्यू नथिंग है, कुछ नहीं है। तो इसलिए हम क्या बोलते हैं कि ये दोनों डिजिट आपस में इक्वल हैं। इस प्रकार से और एग्जांपल हम राइट कर देते हैं। लिखा है 2.5 एंड 2.50, ये दोनों आपस में इक्वल हैं क्योंकि 10 में से 5 मतलब आधा, और यहाँ भी 10 में से 5 मतलब आधा, 100 में से 0 मतलब कुछ नहीं। तो कुल मिलाकर हमें क्या मिलता है, दो रुपये कंप्लीट, 10 में से 5 यानी कि आधा, यानी two whole one upon two, ढाई रुपये मिला मुझे। यहाँ भी इसी तरीके से टू तो मिला कंप्लीट है, अब इसमें से 10 में से 5 यानी कि आधा, इसमें से कुछ मिलता नहीं है। तब इस प्रकार से हम क्या कहते हैं कि दोनों नंबर क्या है, इक्वल है। इसी प्रकार अगर हम एक जीरो और लगा दें इसके पीछे तो भी दोनों आपस में इक्वल होंगे, क्योंकि यहाँ थाउजेंड वाले पार्ट में जीरो अपान थाउजेंड हो जाएगा, यानी कि इसमें से भी हमें क्या मिलता है, कुछ नहीं मिलता है, आधा ही मिला ना। तो इस प्रकार से हम क्या पाते हैं कि अगर डेसिमल है, उसके बाद कोई अंक है, उसके बाद जीरो आते हैं तो वहां पर जीरो की वैल्यू कुछ नहीं होती है। हाँ, अगर इसके बाद फिर से कोई अंक आता है तो उसकी वैल्यू ऐड होगी, वो वैल्यू पुट करेगा, उसकी वैल्यू होती है। तो आपको ये गलती नहीं करना है, आपको ध्यान देना है कि अगर उसके बाद कोई अंक नहीं है तो इन जीरो की वैल्यू कुछ नहीं है, अगर उसके बाद अंक होगा तो इसकी वैल्यू होती है। तो चलिए अब आगे हम एक और इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल लेते हैं, चलिए देखते हैं।
हमारे पास सेवन रुपये है और इसे हमें सिक्स लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है। हमें सेवन रुपये को डिस्ट्रीब्यूट करना है सिक्स लोगों में। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, क्या हम डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर कर पाएंगे? आपको ध्यान देना है कि ये क्या है, रुपीज है, यानी कि रुपए हैं। सात रुपए को हमें छः लोगों में बांटना है। चलिए हम देखते हैं। सात रुपए को छह लोगों में बांटना है, हमने एक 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 रुपए सबको दे दिया, तो ये होल नंबर हो गया, यानी कि ये डेसिमल के पहले आएगा। इसके बाद हमारे पास बचा एक रुपए, हमारे पास बचा एक रुपए मतलब है सौ पैसे, हंड्रेड पैसे हमारे पास हैं। अब इसे हंड्रेड पैसे को भी हमें छह लोगों में बांटना है, तो हम कैसे बांटेंगे, हम कैसे बांटेंगे ध्यान दीजिएगा। अब अगर हम <clears throat> दस दस पैसे लें तो साठ पैसे, अगर हम पंद्रह पंद्रह पैसे लें तो पंद्रह छक्का नब्बे यानी कि नब्बे पैसे, अभी भी पैसे बच रहा है दस पैसे। चलो एक एक पैसा हमने और यानी कि सोलह छक्का छियानवे, अगर हमने सत्रह सत्रह पैसे किए, सत्रह छक्का एक सौ दो यानी कि दो पैसा घट जाएगा, हमारे पास सौ पैसे ही हैं। तो क्या यहाँ पर हम ठीक से डिस्ट्रीब्यूशन कर पा रहे हैं? क्या हम यहाँ पर ठीक से डिस्ट्रीब्यूशन कर पा रहे हैं? अगर यही रुपीज हमें बांटना होता पांच लोगों में, थोड़ा सा आपको ध्यान देना है अच्छे से, अगर यही सात रुपए को हमें बांटना होता पांच लोगों में तो हम बड़े आसानी के साथ बांट सकते थे। कैसे देखिएगा, पांच लोगों को हमने पांच रुपए दे दिया, बचा कितना, दो सौ पैसा बचा। दो सौ पैसा हमें कितने लोगों में बांटना है, पांच लोगों में बांटना है। इजी बांट सकते हैं। हमने क्या किया, बीस सॉरी चालीस चालीस पैसे बांट दिए तो पांच लोगों में आराम से बांट जाएगा, चालीस पंचे दो सौ। तो इसका डेसिमल नंबर क्या हो जाएगा, वन पॉइंट फोर जीरो हो जाएगा, यानी कि एक रुपये चालीस पैसे हमने इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। पर यहाँ पर यहाँ हम पैसे को डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पा रहे छह लोगों में, तो क्या इनको हम डेसिमल नंबर में लिख सकते हैं? तो इनको हम बिल्कुल भी डेसिमल नंबर में नहीं लिख सकते हैं। हाँ, इनको अगर हम लिखना चाहते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली रूप से इन्हें हम राइट कर सकते हैं, यानी कि लगभग हम कहेंगे कि उसे इतना रुपया मिलता है। तो यहाँ पर आप देखते होंगे कि अगर हम रुपए को डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं, रुपए को अगर डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं तो डेसिमल के बाद केवल दो अंक ही आता है। आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है। अगर हम रुपए को डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं तो डेसिमल के बाद ओनली दो डिजिट ही आएगा, क्योंकि इससे ज़्यादा हम इसे डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हंड्रेड पैसे तो होता है, अब हंड्रेड पैसे जैसे होता है कंप्लीट तो वहाँ पर वन रुपीज हो जाएगा। नाइन्टी नाइन पैसे होता है, उसी नाइन्टी नाइन को हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। और डेसिमल के बाद पैसे ही आएगा, डेसिमल के पहले रुपए, डेसिमल के बाद पैसे आता है। तो इस प्रकार से हम क्या कहते हैं कि अगर हम रुपीज को डेसिमल में कन्वर्ट कर रहे हैं तो हम डेसिमल के बाद केवल दो अंक लिखेंगे या लगाएंगे, उसके आगे कुछ नहीं। चलिए हम अब ऑपरेशन ऑन डेसिमल नंबर की बात करते हैं, यानी कि एडिशन सब्ट्रैक्शन, इन दोनों की हम बात करते हैं क्योंकि इन दोनों को सॉल्व करने की मेथड लगभग सेम होती है। आप सबको पता होगा कि जब हम डेसिमल नंबर को ऐड करेंगे तो इन्हें अगर हम इस तरीके से राइट करते हैं तो हमें ध्यान देना होता है कि डेसिमल एकदम से डेसिमल नंबर के जैसे सामने होना चाहिए। उधर की नंबर उधर हो जाती हैं और इधर की नंबर इधर हो जाती हैं। चलिए थोड़ा सा ध्यान देना हमें। ये सबको पता है कि यहाँ पर हम जीरो लगा सकते हैं और यहाँ पर भी जीरो लगा सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। पर ऐसा हम क्यों करते हैं, डेसिमल को डेसिमल के जस्ट सामने क्यों लिखते हैं, तो इसके पीछे केवल एक ही रीजन है, क्योंकि जब हम पढ़ते हैं डेसिमल का एक्सपेंडेड फॉर्म तो वहाँ पर हम क्या पढ़ते हैं, टेंथ, हंड्रेड्थ, थाउजेंड्थ, इस तरीके से हम पढ़ते हैं। तो टेंथ टेंथ से जुड़ेगा, हंड्रेड्थ हंड्रेड से जुड़ेगा और थाउजेंड्थ थाउजेंड से जुड़ता है। जैसे अगर हम सिंपल एडिशन की बात करते हैं, अगर कहीं लिखा है 235, इसमें अगर हमें प्लस करना है सिक्स फोर, अगर हमें इसे प्लस करना है फोर, तो हम क्या पाते हैं कि ये क्या है, वंस टेंस हंड्रेड, ये क्या है, वंस है। तो जब इसको हम ऐड करते हैं तो कैसे करते हैं, two three five plus four, यानी कि ये वंस था और ये वंस था, तो वंस वंस से जुड़ेगा। तो इसी तरीके से ये क्या है आपका टेंथ, तो टेंथ किससे जुड़ेगा, टेंथ से, इसलिए हम फाइव के यानी फाइव के जस्ट नीचे क्या राइट करते हैं, फोर। हंड्रेड किससे जुड़ेगा, हंड्रेड से, यानी कि सिक्स के जस्ट नीचे नाइन। ये है थाउजेंड, इधर थाउजेंड नहीं है, नहीं है तो नहीं जोड़ेंगे कुछ, सिंपल है। तो कुछ भी नहीं है स्पेशल। जैसे कि हम नॉर्मल नंबर को ऐड करते हैं, जब हम नॉर्मल नंबर को ऐड करते हैं तो ध्यान क्या देते हैं कि वंस वंस से जुड़ेगा, टेंस टेंस से, हंड्रेड हंड्रेड से। इसी प्रकार जब हम डेसिमल नंबर को ऐड करते हैं तो हम क्या ध्यान देते हैं कि टेंथ टेंथ से जुड़ेगा, हंड्रेड हंड्रेड से जुड़ेगा और थाउजेंड थाउजेंड से जुड़ता है। बस हो गया। चलिए अब ऐड करते हैं, सिंपल है, कुछ नहीं है, nine nine plus six five, five plus four nine, decimal है तो decimal, two plus three six, sorry two three plus three six and two है तो टू। इस तरीके से हम ऐड करते हैं। अब सेकंड एग्जाम्पल को हम लेते हैं, देखिएगा ये भी सिंपल है। तो हमने क्या होता है कि हम जिस तरीके से इधर की नंबर को ऐड करते हैं, वंस को वंस से, टेंस को टेंस से, उसी तरीके से हम डेसिमल के बाद वाले डिजिट को भी ऐड करते हैं, टेंथ को टेंथ से, हंड्रेड को हंड्रेड से। तो अब इनको हम यहीं पर ऐड कर लेते हैं। तो डेसिमल ये रहा, यानी कि टेंथ ये, तो टेंथ किससे जुड़ेगा, टेंथ से जुड़ेगा। हंड्रेड किससे ऐड होगा, हंड्रेड से।
थाउजेंड थाउजेंड से, और इसके बाद टेन थाउजेंड, कुछ के साथ कोई साथी है नहीं तो वो अकेला ही रहेगा। तब हम क्या पाते हैं इसका आंसर कि ये अकेला है, अकेला रहेगा। ये किससे जुड़ता है? नाइन से, तो फोर्टीन होगा, वन कैरी कैरी आगे चला जाएगा, जीरो जीरो यानी कि क्या हो जाएगा आपका वन, जीरो प्लस टू आपका two, decimal decimal, ones ones से तो थ्री थ्री सिक्स और एट है तो एट। तो इस तरीके से हम डेसिमल नंबर का एडिशन करते हैं। चलिए अब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं। तो इन्हीं का नंबर को अगर हम सब्ट्रैक्ट करें तो काफ़ी सिंपल है, 23.49 इसको हमें सब्ट्रैक्ट करना है 3.569 से हमें सब्ट्रैक्ट करना है। चलिए ध्यान दीजिएगा। अब हमने जैसा आपको बताया कि टेंथ टेंथ से घटेगा, हंड्रेड हंड्रेड से, थाउजेंड थाउजेंड से घटेगा, लेकिन यहाँ पर कोई नंबर नहीं है तो क्या हम इसको ऐसे ही राइट कर दें जैसे हम यहाँ पर क्या कर रहे थे, कुछ नहीं था तो नाइन इस मैंने डायरेक्ट उतार दिया, तो क्या यहाँ पर भी नाइन उतरेगा? तो ऐसा नहीं है। क्या इसके पीछे रीजन क्या है तो ये देखते हैं। अगर हम यहाँ पर जीरो ले लें, मैंने बताया था कि डेसिमल के बाद अंक है, अंक के बाद अगर जीरो आता है तो उसकी वैल्यू कुछ नहीं है, तो हम आराम से लिख सकते हैं। अब यहाँ पर भी उसी प्रकार से हम क्या लिख सकते हैं, जीरो लिख सकते हैं। अच्छा, यहाँ मैंने नहीं लिखा फिर भी आंसर सही आ रहा है, यहाँ हम नहीं लिखेंगे तो क्या आंसर सही होगा? तो नहीं होगा। इसके पीछे रीजन क्या है कि नाइन प्लस जीरो आपका नाइन ही आएगा, लेकिन जीरो माइनस नाइन आपका नाइन नहीं होता है, क्योंकि जीरो में नाइन घटेगा ही नहीं, वो किसी से कैरी लेगा तब जाकर घटेगा। तो इसीलिए सब्ट्रैक्शन में आपको ध्यान रखना है कि ऊपर कोई भी डिजिट खाली नहीं हो सकता, सबके लिए हमें नंबर चाहिए। तब जीरो माइनस नाइन नहीं घटेगा, कैरी लेगा टेन माइनस नाइन आपका आ जाएगा वन, एट माइनस सिक्स आपका टू, फोर्टीन माइनस फाइव आपका nine point, twelve minus three आपका नाइन होगा, ये बचेगा आपका वन। तो इस प्रकार से आपका आंसर होगा। तो इस प्रकार से हमने देखा कि डेसिमल नंबर पर हम ऑपरेशन में एडिशन और सब्ट्रैक्शन दो हमने देख चुका है। अब हम बात करेंगे मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन की। मल्टीप्लिकेशन, हम डेसिमल नंबर को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, काफ़ी इजी है, थोड़ा सा ध्यान देना है। जब भी हम मल्टीप्लाई करेंगे तो बिल्कुल से डेसिमल कहाँ लगा है, कैसे लगा है, उसको इग्नोर करेंगे, सिंपल मल्टीप्लाई करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व हो जाएगा। डेसिमल के बाद सिंगल डिजिट यहाँ पर है तो हमें ध्यान रखना है कि अगर डेसिमल के बाद एक अंक है तो हमारे आंसर में भी डेसिमल के बाद एक अंक आएगा या फिक्स होता है। डेसिमल के बाद अगर एक अंक यहाँ पर है तो हमारे आंसर में भी डेसिमल के बाद एक अंक आएगा।
चलिए यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पर भी वही सिंपल चीज़ है, कुछ नहीं करना है हमें, क्या करना है, डेसिमल को बिल्कुल इग्नोर करना है। थर्टीन को आप टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा one hundred thirty, thirteen ten जा वन हंड्रेड थर्टी। और क्या मैंने पर बताया कि डेसिमल के बाद सिंगल डिजिट है तो हम ऐसे स्थान पर डेसिमल लगाएंगे जिसके बाद सिंगल डिजिट आना चाहिए, बस हो गया। तो हम इस प्रकार से क्या पाते हैं, thirteen point zero, thirteen point zero. अब थर्टीन पॉइंट जीरो है, जीरो के बाद कोई डिजिट नहीं है, मतलब इस जीरो की कोई वैल्यू नहीं है, यानी कि इसको हम केवल लिख सकते हैं थर्टीन। थर्टीन पॉइंट जीरो को हम केवल क्या लिख सकते हैं, थर्टीन। तो अब हमें क्या ध्यान देना है कि अगर हम इसे नॉर्मली करें तो हम क्या पाते हैं कि अगर यहाँ सिंगल जीरो है तो यह डेसिमल एक बार यहाँ खिसक जाता है, बस हो गया। यहाँ पास क्या है, सिंगल जीरो है, मल्टीप्लाई करते समय यहाँ पास सिंगल जीरो है तो डेसिमल आपका एक अंक राइट साइड में खिसक जाता है, हो गया। चलिए उस मेथड को हम यहाँ अप्लाई करते हैं। यहाँ पर डबल जीरो है तो जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यह डेसिमल आपका राइट साइड में दो अंक खिसक जाएगा, तो कहाँ पहुंच जाएगा, एट के बाद, यानी कि एट। अच्छा इधर क्या है, zero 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 right कर देंगे कोई फर्क नहीं होगा। एट के बाद डेसिमल आएगा तो एट के बाद है तो अगर इसे हम रुपीज में बोलेंगे तो एट रुपीज कंप्लीट है, उसके बाद पैसे कुछ है नहीं। अब एट रुपये कंप्लीट है तो उसे हम काहे डेसिमल लगाएं, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि डेसिमल के बाद रुपये पैसे आता और पैसे मेरे पास है नहीं, तो केवल एट रुपये लिख देंगे, बात खत्म। तो इस प्रकार से हमें क्या समझ में आता है कि अगर यहाँ पर सिंगल जीरो है तो यह डेसिमल को हम एक बार यहाँ खिसका देंगे, बस बात खत्म। अगर यहाँ मल्टीप्लाई करते समय डबल जीरो है तो डेसिमल को हम दो अंक खिसका देंगे, हो गया। यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, काफ़ी सिंपल है। थर्टीन मल्टीप्लाई थर्टी वन आपको सिंपली कर लेना है, थर्टीन मल्टीप्लाई थर्टी वन आपको सिंपल कर लेना है। थ्री वन जा थ्री, वन वन जा वन, थ्री थ्री जा नाइन, वन थ्री जा थ्री, थ्री टेन और ये फोर हो गया, यानी कितना है आपका फोर हंड्रेड थ्री। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर हंड्रेड थ्री। अब हम क्या पाते हैं कि डेसिमल के बाद एक अंक यहाँ है, डेसिमल के बाद एक अंक यहाँ है, यानी कुल मिलाकर डेसिमल के बाद दो अंक आए, यानी कि हमें डेसिमल ऐसे स्थान पर रखना है जिसके बाद दो अंक आना चाहिए। तो इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए अब इन्हीं नंबर को हम डिवाइड करके देखते हैं कि डिवाइड करने पर उनका आंसर कैसा आएगा। <clears throat> तो लिखा है zero point two divided by six, हमें इसको डिवाइड करना है, zero point two divided by six. थोड़ा सा ध्यान से हमें देखना है। <clears throat> Zero point two divided by six, इसको हम क्या करेंगे, सिंपली डिवाइड कर लेंगे, सिंपल डिवाइड कर लेंगे। अच्छा डिवाइड तो होगा कैसे ये, अच्छा, हम अगर डेसिमल को हटा दें, डेसिमल को अगर हम हटा देते हैं तो क्या बचेगा, टू बचेगा। अब टू को हमें सिक्स से डिवाइड करना, तो कैसे डिवाइड होगा? तो इस तरीके के अगर कहीं आपको प्रॉब्लम होती है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर मैंने बताया था कि आप जीरो लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। डेसिमल बाद कोई अंक है उसके बाद जीरो लगा सकते हैं और हटा भी सकते हैं। तो हम ट्वेंटी कर लेंगे। अब ट्वेंटी करने के बाद इसे हम आराम से डिवाइड कर सकते हैं। ट्वेंटी करने के बाद इसे हम इजीली डिवाइड कर सकते हैं। तो सिक्स थ्री जा एटीन, फिर से क्या बचा आपका टू। अब फिर से हम यहाँ डेसिमल लगाएंगे तो फिर से ट्वेंटी, फिर से सिक्स थ्री जा एटीन, यानी कि बार बार आता जाएगा तो थ्री थ्री हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, जो मेरा आंसर आया तो वो क्या आता है, three point three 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 ऐसे आता रहेगा। इधर डेसिमल के पहले ऑलरेडी दो अंक हैं तो हमें डेसिमल ऐसे स्थान पर रखना चाहिए जिसके बाद दो अंक हो। लेकिन ध्यान देंगे ये पहले से हमारे भाग में आए थे, अब और दो अंक चाहिए, तुम्हारे पास नहीं है तो हम क्या करेंगे, एक अंक लगा लेंगे और इस डेसिमल को उठा करके हम यहाँ पर राइट कर देंगे। तो फिर इसका आंसर हो जाएगा zero point zero three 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 three. इस तरीके से आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम अगला एग्जांपल ले लेते हैं। क्या है, one point three divided by ten, इसको हमें डिवाइड करना है। तो मैं मल्टीप्लाई करते समय क्या होता था कि डेसिमल एक अंक राइट साइड में खिसकता है। जब यहाँ सिंगल जीरो होगा तो डेसिमल एक अंक राइट साइड में खिसकेगा, और जब यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं सिंगल जीरो तो डेसिमल एक अंक लेफ्ट में खिसक जाएगा, हो गया। तब आंसर क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट वन थ्री आपका आंसर हो गया। इसको देख लेते हैं क्या है, zero point zero eight divided by hundred. मैंने क्या बताया था, मल्टीप्लाई करते समय डेसिमल दो अंक राइट साइड में खिसकता है, तो डिवाइड करते समय डेसिमल दो अंक लेफ्ट साइड में, तो यहाँ फिर यहाँ जाएगा, यहाँ कुछ नहीं तो जीरो लगा देंगे, यानी कि डेसिमल यहाँ आपका हो गया। तब क्या हो जाएगा आपका आंसर है zero point zero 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 eight, zero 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 eight, ये आपका आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं करना आपको, डेसिमल दो अंक आगे खिसका देना है, बस हो गया। इसको हम डिवाइड कर लेते हैं तो one point three divided by three point one, decimal के बाद एक अंक यहाँ है और डेसिमल के बाद एक अंक यहाँ है, तो जब मल्टीप्लाई करते हैं तो एक और एक जुड़ता है और जब डिवाइड करेंगे तो घटता है। तो एक अंक यहाँ है, एक अंक यहाँ है, तो एक से एक घट जाएगा तो जीरो हो जाएगा।
जैसे मल्टीप्लाई जब कर रहे थे तो एक अंक यहाँ था, एक अंक यहाँ था, तो हम क्या करते थे कि दोनों को जोड़ देते थे तो डेसिमल के बाद दो अंक आते थे तो उसको हम आंसर में रखते थे। जब डिवाइड करेंगे तो एक अंक डेसिमल के बाद यहाँ है और एक अंक डेसिमल के बाद यहाँ है, तो इस तरीके से हम इसे सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वहाँ पर क्या होगा, जीरो होगा, मतलब कि डेसिमल के बाद जीरो अंक आएगा। अब सिंपली हमको क्या कर लेना है, thirteen divided by thirty one, और इसको आप डिवाइड कर लेंगे, जो होगा वो आपका आंसर होगा।